चलो यार गाइस फाइनली आज तो मेरा होमवर्क भी पूरा हो गया और गाइस आज तो मैं स्कूल भी नहीं गया हूँ क्योंकि आपको पता है दोस्तों आज है मेरा जन्मदिन। आप सभी लोग मुझे हैप्पी बर्थडे टू you बोल दो दोस्तों। चलो यार जल्दी से ना franklin भैया को बोलता हूँ कि आखिर यार आज हमारी पार्टी के लिए क्या करने वाली है। अरे franklin भैया, franklin भैया क्या कर रहे हो आप?
अरे यार shinchan हैप्पी बर्थडे यार, हैप्पी बर्थडे टू you.
अरे अरे thank you thank you franklin भैया, आज आप हमें कितनी बार हैप्पी बर्थडे बोलोगे? आज से आप सुबह में ही मुझे बोले थे, फिर रात को 12 बजे भी बोले थे।
अरे यार क्या हो गया फिर, तू तो मेरा छोटा भाई है ना यार, तो तुझे हैप्पी बर्थडे तो बोल ही सकते हैं। अरे यार दोस्तों सुनो ना, आप लोग भी मेरे shinchan भाई को हैप्पी बर्थडे टू you बोल सकते हो।
अरे हाँ यार दोस्तों, आप लोग भी मुझे हैप्पी बर्थडे टू you बोल सकते हो।
अरे अरे shinchan happy birthday to you मेरे भाई, हैप्पी बर्थडे टू you.
अरे यार thank you thank you chop, तुझे भी thank you, बहुत बहुत शुक्रिया तुम दोनों लोगों का। दोस्तों यार देख रही हो ये लोग मुझे आज कितना हैप्पी बर्थडे टू you बोल रही हैं। अरे यार franklin भैया सुनो ना, अरे यार मेरे बर्थडे पार्टी का क्या प्लान है?
अरे यार shinchan भाई पार्टी तो आज जोरदार होने वाली है, आज तो ऐसी पार्टी होगी, ऐसी पार्टी किसी ने मनाई भी नहीं होगी बर्थडे में।
अरे बाप रे ऐसी बात है क्या franklin भैया?
अरे हाँ हाँ, तेरे ही बर्थडे का देख भाई एंगेज कर रहा हूँ सारी चीजें, और मैं अपने दोस्तों को भी कॉल करके बता रहा हूँ कि सभी लोग shinchan के बर्थडे में आएंगे।
अरे बाप रे thank you thank you franklin भैया, आज तो बहुत ज्यादा मजा आएगा हम लोगों को।
अरे हाँ हाँ बहुत ज्यादा मजा आएगा।
अरे यार franklin भैया मैं अपने दोस्तों को भी बोल दूं क्या पार्टी में आने के लिए?
अरे हाँ यार shinchan, ये भी कोई पूछने वाली बात है क्या? जा भाई अपने दोस्तों को तू भी बोल दे, वो सभी लोग बर्थडे में आ जाएंगे।
अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है franklin भैया, चल भाई चोप चलेगा क्या मेरे दोस्त राजीव और लिटिल सिंघम के पास?
अरे नहीं नहीं जाओ तुम, मैं यहीं पर तब तक franklin भैया के साथ तुम्हारे बर्थडे का इंतजाम कर रहा हूँ।
अरे यार ठीक है ठीक है, चलो यार दोस्तों चलती हैं, आज तो यार बहुत ज्यादा मजा आएगा। आज तो यार मेरा बर्थडे है ना यार दोस्तों, तो मुझे तो यार कितना ज्यादा मजा आएगा। चलो यार दोस्तों चलती हैं यहाँ पर से। दोस्तों ये देखो मेरा घर है और सामने दोस्तों हमारे बहुत सारे दोस्तों का घर है और उधर ही हमारे दोस्त आकर के खेलती रहती हैं। और यार लेकिन एक बात है दोस्तों, आज तो यार मेरा दोस्त किसी ने भी मुझे बर्थडे विश नहीं किया है, पता नहीं यार दोस्तों उन लोगों को क्या हुआ है, शायद वो लोग भूल गए होंगे। चलो कोई बात नहीं है, मैं उन लोगों को याद दिला दूंगा कि आज यार तुम्हारे दोस्त shinchan का बर्थडे है, तो वो लोग मुझे बर्थडे विश कर देंगे। और दोस्तों मैं उन लोगों को इनवाइट कर दूंगा अपने घर पे पार्टी में आने के लिए। और हाँ दोस्तों आप लोग भी मुझे कमेंट करके बता सकते हो आखिर आप लोगों का बर्थडे कब कब आता है दोस्तों, मुझे कमेंट करके बताना, मैं आप सभी को बर्थडे विश करूंगा। चलो यार दोस्तों ये लो मैं आ गया। अरे बाप रे यहाँ पर देखो दोस्तों ये क्या है, अरे बाप रे यहाँ पर दोस्तों देख रही हो कितने सारे यहाँ पर आरसी कार है। यार मेरे पास तो एक भी आरसी कार नहीं है।
अरे बाप रे, रुक जाओ रुक जाओ। अरे अरे लिटिल सिंघम लिटिल सिंघम, अरे यार आज मेरा क्या है तुझे पता है क्या?
अरे यार क्या है shinchan, मुझे कैसे पता चलेगा तेरे पास क्या है?
अरे यार मेरे पास नहीं भाई, आज कुछ खास डे है, तुझे पता नहीं है क्या? आज बहुत स्पेशल डे है।
अरे यार मुझे कैसे पता होगा तेरा क्या स्पेशल दिया है, बोलेगा तभी तो मैं जानूंगा।
अरे यार लिटिल सिंघम तू तो भाई कैसे कर रहा है यार, आज तो तू मुझे हैप्पी बर्थडे विश भी नहीं करा और यहाँ पर तू लोग डांस और मस्ती कर रहा है।
अरे बाप रे shinchan तेरा बर्थडे है क्या?
अरे हाँ हाँ मेरा ही बर्थडे है यार, तूने तो मुझे बोला ही नहीं।
अरे यार चौली चौली Shinchan happy birthday to you, happy birthday to you.
अरे अरे चलो चलो ठीक है ठीक है। देखो ना दोस्तों इसको याद भी नहीं है यार लिटिल सिंघम को। अरे यार राजू तू तो भाई रिमोट में ही लगा रहा, भाई तूने मुझे बर्थडे विश किया कि नहीं आज यार?
अरे यार मैं तुम्हें बर्थडे विश नहीं करूंगा, जाओ यार shinchan यहाँ से, तुम चले जाओ मेरे घर से।
अरे बाप रे क्या हो गया राजू, कैसी बातें कर रहा है? तुम्हारे पास कितनी अच्छी अच्छी कार है यार, दो नजर एक बार मुझे भी चलाने को।
अरे अरे जाओ जाओ shinchan, मैं अपने काल तुम्हें नहीं देने वाला और तुम्हें बर्थडे विश भी नहीं करूंगा।
अरे बाप रे दोस्तों देख रही हो ये राजू का बच्चा कैसे कर रहा है। और यार सोनिक और रुद्रा यार तुम लोग भी मुझे बर्थडे विश नहीं करे हो ना?
अरे अरे तुम्हें मैं क्यों बर्थडे विश करूँ, तू तो फटीचर है, तुम तो हमारे दोस्त भी नहीं हो।
अरे बाप रे रुद्रा ये क्या बोल रही हो भाई तू? अरे यार बर्थडे विश कर देने में तुझे क्या हो जाएगा भाई, कर देना। आज मेरे घर में ग्रैंड पार्टी रखी गई है, आज यार तुम लोगों को बहुत अच्छी पार्टी दूंगा।
अरे अरे जा जा, तेली पाती हम लोगों को नहीं चाहिए, तू तो फटीचर है, तेली पाती कौन लेगा?
अरे बाप रे ये कैसी बातें कर रहा है यार तू लोग, यार मेरी पार्टी है तू लोग आ जाएगा तो क्या हो जाएगा यार?
अरे अरे मेरी कार लगा दे, नहीं तो बहुत माल मारूंगा, देख लेना shinchan, तेरा बर्थडे है तो बर्थडे खराब कर दूंगा मैं।
अरे बाप रे क्या बोल रहा है राजू यार, तेरा तेरा बर्थडे में कैसे कैसे बातें कर रहा है यार, मैं तो यार तेरी छोटी सी आरसी कार चला लिया था। अरे यार दोस्तों देखो ना ये मेरे दोस्त लोग हैं कितने बुरे हैं यार।
अरे अरे shinchan खुद को मेरे दोस्त मत बोल, हम तेरे दोस्त नहीं है, है ना यार दोस्तों, ये shinchan फटीचर है, गरीब है।
अरे बाप रे यार तुम लोग कैसी बातें कर रही हो, मैं तो सोचा था कि मैं अपने दोस्तों को जाकर के पार्टी इनवाइट कर दूंगा और तुम लोग यार पार्टी में आओगे, लेकिन यार तुम तो बहुत ज्यादा बुरे हो तुम लोग।
अरे अरे shinchan के बच्चे फटाफट से मेरी कार लगा दे, नहीं तो तुझे बहुत मारूंगा, देख लेना तेरा बर्थडे खराब कर दूंगा।
अरे यार क्या हो गया यार, कैसी बातें कर रहा है, मैं तेरी कार में चढ़ गया तो क्या हो जाएगा यार राजू?
अरे बाप रे तूने तो मेरी दो दो आलसी कार चला ली, रुक जा मैं तुम्हें बताता हूँ, मैं तुम्हें उस समय से बोल रहा हूँ मेरी कार मत छूना, लेकिन तू मेरी बात नहीं मान रहा। तुम्हें तो मैं इतना ज्यादा मारूंगा नहीं यार shinchan कि तू फिर अपना तेरा बर्थडे भी भूल जाएगा।
अरे यार क्या कर रहा है राजू, ये डंडा क्यों निकाल लिया भाई, इसको अंदर रख ले।
अरे नहीं नहीं तुझे तो मालूम तब तुझे पता चलेगा, तू मेरी तू मेरी आलसी काल को आखिर छुआ कैसे ले, एक और लात खा ले, तेरा बर्थडे तो मैं खराब करके ही मानूंगा।
अरे बाप रे कितना ज्यादा मार रहा है यार, छोड़ देना राजू, क्या कर रहा है भाई तू? यार मैं तो तुझे अपने बर्थडे में सेलिब्रेट करने के लिए बोलने आया था।
अरे जा जा, मैं तेरे बर्थडे में नहीं जाऊंगा, और हाँ मेरे दोस्त कोई भी नहीं जाएंगे, चल यहाँ से भाग जा, नहीं तो वल्लाह तुझे बहुत मारूंगा, समझे क्या?
अरे बाप रे यार दोस्तों देख रही हो ये राजू कितना बुरा है यार, हम लोग तो यार इसको यार बोलने आए थे कि आज ये लोग मेरे बर्थडे में आएंगे, लेकिन दोस्तों ये तो बहुत बुरे हैं यार, कितना ज्यादा मुझे मार दिया है। छोड़ो यार जाता हूँ मैं घर पे।
और अपने दोस्तों को बताऊंगा, और भी मेरे पास दोस्त है समझे ना। मैं जा रहा हूँ और उसको बोलूंगा सब कोई मेरे बर्थडे पार्टी में आएंगे, हम लोग एंजॉय करेंगे।
अरे दोस्तों ये देखो मैंने आज ये रेंज रोवर कार खरीदी है। मेरे बच्चे को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद है और मेरे बच्चे कब से बोल रहे थे पापा यार रेंज रोवर खरीद लो, रेंज रोवर खरीद लो। तो ये देखो दोस्तों मैंने यार रेंज रोवर खरीद ली। चलो यार अब चलते हैं घर की तरफ और इसी के खुशी में मैं अपने बच्चे को पार्टी देता हुआ, देखो मेरा बच्चा यहाँ है। अरे बच्चों कैसे हो तुम लोग? और देखो ये नई कार हमने खरीद ली।
अरे पापा जी बहुत अच्छे हूँ। अरे पापा जी बाप ले मेरी पसंद की कार आपने खरीद ली।
अरे अब बच्चे खरीद ली खरीद ली। और ये क्या, ये फटीचर यहाँ पर क्या कर रहा है?
अरे बाप रे अंकल जी आप कैसे बातें कर रहे हो? एक तो आपका बेटा राजू मुझे कितना ज्यादा मारा है और वो तो आज मेरा बर्थडे है फिर भी यार मुझे कितना मारा है।
अरे फटीचर हो तो फटीचर जैसे रहो, तुम मेरे दोस्त नहीं हो समझे क्या? मेरे बच्चे के तुम दोस्त नहीं हो। चलो बच्चे तुम्हें घुमाने लेके चलता हूँ, चलो पिकनिक पर चलते हैं।
अरे बाप ले पापा जी चलो चलो मजा आएगा।
अरे यार अंकल जी मुझे भी लेकर के चलो ना, मजा आएगा यार। आज तो मेरा बर्थडे भी है तो साथ में यार घूमूंगा तो मजा आएगा यार, मुझे भी लेकर चलो ना यार।
अरे फटीचर कहीं के तुझे मैं क्यों लेकर के जाऊँ, जा गरीब कहीं के, तू बोल अपने franklin को, वही तुझे लेकर के जाएगा। चलो बच्चे आ जाओ, चलते हैं साथ में।
अरे पापा जी पापा जी चलो यार मजा आएगा। पापा जी आपने तो यार कितनी अच्छी कार खरीद ली, ये तो बहुत ज्यादा शानदार है।
अरे हाँ यार बेटे बहुत ज्यादा शानदार है, चल चल बैठ जाओ यार लिटिल सिंघम। और सोनिक तू नहीं जाएगा क्या?
अरे नहीं नहीं मैं नहीं जाऊंगा, आप लोग जाओ घूमो मस्ती करो।
चलो ठीक है बच्चे मैं जाता हूँ।
अरे बाप रे कोई तो मुझे लेकर के चलो, मुझे क्यों छोड़ दिया? अरे दोस्तों सुनो ना, मुझे लेकर के चलो ना।
अरे जाओ जाओ फटीचर कहीं के, हम लोग तुझे क्यों लेकर के जाए। चलो बच्चे आज तो यार ये कार देखो कितनी अच्छी है, आज हम लोग मस्त पार्टी करेंगे और साथ ही पिकनिक मनाएंगे, मजा करेंगे।
अरे बाप रे चलो चलो पापा जी मजा आएगा।
अरे हाँ बच्चे बहुत मजा आएगा, चलो चलो।
अरे यार दोस्तों देख रही हो ये लोग कैसे कर रहा है यार, ये तो यार राजू के पापा और भी गुंडे निकल गए, मतलब कि यार वो तो बहुत बेकार है। चलो यार दोस्तों अब मैं जा रहा हूँ franklin भैया को बोलूंगा कि आज तो मुझे भी एक बड़ी सी कार चाहिए, रेंज रोवर या फिर कुछ और। नहीं यार franklin भैया तो खरीद ही नहीं देते हैं। चलो यार मैं जा करके बोलूंगा, मैं करता हूँ यार इसकी कार लेकर के भाग जाता हूँ क्योंकि ये मुझे बहुत मारा है ना, इसलिए मैं इसकी कार लेकर के भाग जा रहा हूँ। चलो चलो।
अरे अरे कहाँ जा रहा है shinchan मेरी कार लेकर के?
अरे छोड़ना भाई, तूने मुझे कितना ज्यादा मारा था तेरा भाई, इसलिए मैं तेरी कार लेकर के भाग जा रहा हूँ। चलो यार दोस्तों इसको लेकर के चलते हैं। अरे बाप रे ये तो कितनी अच्छी है यार। अब जल्दी से ना franklin भैया को मैं बोलूंगा और गाइस यार franklin भैया को बोलूंगा, franklin भैया franklin भैया मुझे भी एक अच्छी वाली कार दे दो, नहीं तो यार समझ लेना। अरे बाप रे franklin भैया कहाँ हो यार तुम?
अरे यार shinchan भाई मैं नीचे हूँ यार, जहाँ पर तू देखा था मैं वहीं पे हूँ।
अरे बाप रे यार franklin भैया रुको यार मैं आ रहा हूँ।
अरे यार shinchan तूने अपने दोस्तों को इनवाइट कर दिया यार बर्थडे के लिए।
अरे नहीं franklin भैया यार वो हम लोगों को कितना ज्यादा मार रहा था यार राजू, और राजू के पापा तो आपको बोल रहे थे कि franklin फटीचर है। अरे बाप रे franklin भैया, पता है यार राजू के पास तो कितनी सारी आरसी कार है और वो मुझे बोल रहा था कि वो मेरा दोस्त नहीं है। राजू, लिटिल सिंघम, सब कोई मुझे बोल रहा था कि वो सब मेरा दोस्त नहीं है franklin भैया।
अरे यार shinchan ये क्या बोल रहा है भाई, वो लोग तो तेरे ही दोस्त है ना।
अरे बाप रे franklin भैया, उसके पापा ने एक नई कार खरीदी है रेंज रोवर, और इसीलिए गाइस वो लोग ना मुझे बहुत ज्यादा क्या क्या बोल रहे थे। और उसके पापा तो बोल रहे थे कि franklin फटीचर है, उसकी तो औकात नहीं है ऐसी कार चढ़ने की। अरे बाप रे franklin भैया, अब तो मुझे यार एक ऐसी कार चाहिए ही चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए।
अरे यार shinchan भाई क्या बोल रहा है भाई, कार के लिए पैसे कहाँ है भाई, हम लोग कार कहाँ से खरीद पाएंगे?
अरे यार franklin भैया मैं कुछ नहीं जानता, मुझे चाहिए तो चाहिए। चलो अभी चलो सिमियोन भैया के शोरूम पे, वहीं से हम लोग यार कार खरीद कर आते हैं। आज तो ऐसे भी मेरा बर्थडे है तो मेरी बर्थडे गिफ्ट हो जाएगी।
अरे यार shinchan भाई तू कैसे बोल रहा है भाई, अपने पास तो पैसे ही नहीं है, हम लोग यार कहाँ से तेरे लिए कार खरीदे?
अरे नहीं franklin भैया कुछ भी हो जाए, मुझे तो यार ये कार चाहिए ही चाहिए।
अरे हाँ यार franklin भैया यार shinchan को कार दे दो यार, उसकी तो यार बर्थडे है यार, ऐसे मत करो। एक तो राजू के पापा सच में कितने बुरे हैं यार, shinchan को मारा भी और गाली भी दिया और तुझे यार कचरा बोल दिया, पता नहीं क्या किया।
अरे हाँ यार franklin भैया बिल्कुल सही यार, ये ठीक बोल रहे हैं अपना चुप। चलो आज तो मुझे कार दिला ही दो।
अरे यार तुम लोग तो मुझे परेशान कर दिए। देख भाई shinchan, वैसे तो यार मेरे पास पैसे नहीं है इसलिए मैं सिमियोन के शोरूम में तो नहीं जा सकता, लेकिन यार मैं स्क्रैप फैक्ट्री में जा सकता हूँ, वहां से मैं एक खटारा वाली कार खरीद कर उसको रिपेयर कराकर नहीं बना सकता हूँ। बोलो क्या बोलते हो?
अरे बाप रे franklin भैया, लेकिन मुझे यार नई कार चाहिए। मैं बता देता हूँ, उसको रिपेयर करने के बाद नई बना दोगे तभी मैं चलूंगा।
अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है आ जाओ। अरे यार दोस्तों ये shinchan भी ना यार, ये अपने बर्थडे पे क्या क्या नखरे करता है पता नहीं यार। और ये shinchan ये क्या है भाई, ये छोटी सी कार किसकी है?
अरे यार franklin भैया ये वही राजू की है, मैं लेकर के भाग आया, मुझे कितना ज्यादा मार रहा था ना इसीलिए।
अरे हाँ ठीक है ठीक है, लेकिन भाई हम लोग कैसे जाएं यार, अपने पास तो कोई कार भी नहीं है।
अरे यार franklin भैया चलो ना यार, शर्मा अंकल की कार लेकर चलती हैं।
अरे हाँ चलो चलो आ जाओ आ जाओ, देखता हूँ यार शर्मा के पास है क्या। अरे बाप रे आ जाओ भाई, यहाँ पर एक कार है, जल्दी से आकर के कार में बैठ जा भाई shinchan. अरे यार दोस्तों ये लोग तो मुझे कितना ज्यादा परेशान ही करने लगते हैं। चल भाई shinchan जल्दी से बैठ जा।
अरे हाँ यार franklin भैया चलो चलो यार, आज तो हम लोगों को मजा आएगा बहुत ज्यादा।
अरे हाँ यार तुझे तो मजा आएगा भाई, लेकिन अपने पास तो ज्यादा पैसे भी नहीं है, तो ये सब भी देखना है भाई। चल यार चलती हैं। अरे यार franklin भैया चलो ना यार, आज तो अपने प्यारे भाई shinchan का बर्थडे है यार, तो इतना भी नहीं कर सकते क्या? अरे हाँ यार चलो ना, कर सकता हूँ मैं, क्या ही दिक्कत है। अरे यार दोस्तों मैं सोच रहा हूँ कि एक यार स्क्रैप सी कार ले लूँ फटीचर सी, और गाइस उसको मैं जिमी के शोरूम में जाकर के उसको मस्त से अपग्रेड करा दूँ और यार वो अच्छी कार बन जाएगी।
अरे हाँ यार franklin भैया बहुत मजा आएगा। चलो दोस्तों जल्दी से चलती हैं। और आप लोग दोस्तों, आप लोग भी अपना बर्थडे हमें कमेंट करके बता सकते हो कि आप सभी का बर्थडे कब आता है, और आप लोग shinchan के बर्थडे को भी बता सकते हो, happy birthday to you Shinchan बोल सकते हो।
अरे हाँ यार दोस्तों बोल देना बोल देना।
चलो यार franklin भैया यार जल्दी से चलो यार, अब ना यार मुझे ना जल्दी से अब एक नई वाली कार ही चाहिए, मजा आ जाएगा आज तो।
चल भाई यार shinchan जल्दी से पहुंचते हैं स्क्रैप फैक्ट्री की तरफ मेरे भाई। चलो यार गाइस फाइनली देखो हम लोग यार पहुंच गए स्क्रैप फैक्ट्री की तरफ। अब जल्दी से यार इसके अंदर चलती हैं और यार गाइस उसके मालिक से बात करके देखते हैं कि कोई हमें यार छोटी दाम में कोई अच्छी वाली कार मिल जाए तब तो यार मजा आ जाएगा।
अरे हाँ यार franklin भैया चलो यार बहुत ज्यादा मजा आएगा। अरे बाप रे दोस्तों यहाँ पर देखो ना कितनी सारी बड़ी बड़ी प्लेन्स रखी गई है।
अरे हाँ यार उतर जा भाई। और यार चोप भाई तू उतरेगा या फिर गाड़ी पे ही रहेगा? अरे franklin भैया जाओ यार, मुझे तेरे साथ नहीं जाना। अरे हाँ ठीक है ठीक है। ये देखो दोस्तों यार ये यहाँ पर कितनी अच्छी अच्छी कार है यार, बहुत ज्यादा। अरे यार shinchan भाई देख ले यार, इसमें से कौन से तुझे कार चाहिए?
अरे बाप रे franklin भैया यहाँ पर तो यार कितनी बेकार बेकार सी कार है यार, इसमें तो ना ही इंजन दिख रहे हैं और ना ही टायर दिख रहे हैं।
अरे यार shinchan भाई इसी को तो हम लोग बना करके अच्छा बना देंगे, कोई बात नहीं है। चलना भाई यहाँ पर देख यार बहुत बहुत हेलीकॉप्टर भी है। और गाइस यार यहाँ पर आजा, देख भाई इतनी बड़ी बस है, क्या चाहिए भाई ये बोल दे।
अरे बाप रे franklin भैया यहाँ पर तो मेरे काम की कोई भी चीज नहीं है। चलो यार सिमियोन अंकल के पास, यहाँ पर मुझे कुछ नहीं चाहिए।
बुड्ढे कहीं के जल्द से बोल दे वो तूने खजाना छुपा कर कहाँ रखा है, नहीं तो तुझे जान से मार दूंगा बुड्ढे, तुझे कोई नहीं बचाएगा। अरे बाप रे मुझे छोड़ दो बच्चे, मैं खजाने के बारे में नहीं जानता हूँ, प्लीज मुझे कोई तो मदद करो, ये गुंडे लोग मुझे मार देंगे, प्लीज कोई तो बचा लो। अरे बुड्ढे कहीं के तुझे तो छोड़ूंगा ही नहीं, देख लेना अभी देख मैं गोली चला रहा हूँ, तुझे मार दूंगा, नहीं तो बुड्ढे जल्दी बता तूने वो खजाना कहाँ छुपा रखी है। अरे बाप रे बच्चे मैं सच में नहीं जानता, प्लीज बचा लो मुझे। अरे बुड्ढे कहीं के यहाँ पर तुझे बचाने के लिए कोई नहीं आएगा, अगर तू अब नहीं बचाएगा तो मैं तुझे जान से मार दूंगा। ये ले अब तेरे सर के अंदर गोली जाने वाली है। अरे बाप रे कोई तो बचा लो मुझे, ये गुंडे लोग मुझे मार देंगे। अरे बाप रे यार shinchan जल्दी से यहाँ पर आओ भाई, लगता है यार यहाँ पर कोई मुसीबत में है।
अरे हाँ यार franklin भैया मैं आता हूँ।
अरे यार shinchan वो देख भाई वहां पर तो कोई बाबा जी है, वहां पर कितने सारे गुंडे हैं यार जो उनको लगता है यार मारने वाले हैं, हम लोगों को यार उनको बचाना पड़ेगा।
अरे हाँ यार franklin भैया चलना ही पड़ेगा, नहीं तो यार उनको तो वो मार देंगे।
अरे हाँ यार दोस्तों मुझे यार उनको बचाना पड़ेगा कैसे भी करके। मेरे पास एक पिस्टल है यार, चल भाई shinchan इसी से ना उस सारे के सारे गुंडे को मारता हूँ, नहीं तो यार वो लोग तो यार उन बाबा जी को मार ही देंगे। सभी के पास कितने बड़े बड़े गन देख रही हो। अरे यार चल भाई एक एक करके मैं सबको खत्म करता हूँ, नहीं तो यार ये लोग तो सबको मार ही देंगे। ये देख भाई मैं एक एक करके सबको खत्म करता हूँ, इनकी हिम्मत कैसे हुई यार इन बाबा की मारने की। ये ले रुक जाओ बाबा जी मैं इन सबको मार देता हूँ। ये लो गाइस यार फाइनली हमने सबको मार दिया। बाबा जी आ जाओ भाई यहाँ पर, मैं आपको बचाने के लिए आया हूँ। अरे thank you thank you बच्चे, तूने मेरी जान बचा ली, नहीं तो ये गुंडे लोग मुझे मार ही देते। अरे बाप रे, लेकिन यार आपको ये गुंडे लोग क्यों मार रहे थे बाबा जी? ये तो बहुत खतरनाक गुंडे लग रहे थे, सबके पास कितनी बड़ी बड़ी गन्स है। अरे यार बच्चे क्या बताऊं, इन लोगों ने मेरी जादुई शक्ति के बारे में जान लिया था और वही जादुई शक्ति ये लोग मुझसे छीनने वाले थे। ऐन वक्त पर तुम आकर के मेरी जान बचा दिए बच्चे।
अरे बाप रे, ये क्या, आपके पास जादुई शक्ति है, इसीलिए मैं सोचूं कि आपके ये शरीर से क्या निकल रहा है।
अरे हाँ बच्चे, मेरे पास ऐसी शक्ति है जिससे बच्चे तुम जो चाहोगे वो चीजें तुम्हें मिल सकती है, और इसीलिए ये गुंडे मुझसे छीन रहे थे।
अरे बाप रे, आप तो कितने अच्छे हो, आपके पास जो चाहे वो मिलने वाली शक्ति है।
अरे हाँ बच्चे, और यह शक्ति अब मैं तुझे देने वाला हूँ क्योंकि बच्चे तूने मेरी जान बचाई है।
अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है।
अरे हाँ franklin भैया मजा आ जाएगा। अरे बाबा जी दे दो दे दो।
अरे हाँ ठीक है ठीक है बच्चे, मैं अभी तुझे वो शक्ति देता हूँ। अब देखना मेरे अंदर वो शक्ति आ गई, फिर वो तेरे अंदर भी आ जाएगी। अब देखो बच्चे, मैं प्रे कर रहा हूँ और फिर बच्चे अब तुझे वो शक्ति मिलने वाली है।
अरे हाँ मजा आएगा मजा आएगा, मुझे भी, मुझे तो वो शक्ति चाहिए franklin भैया, चाहिए चाहिए।
ओम ग्रीम ट्रीम, अब मैं चाहता हूँ ये बच्चे को वो शक्ति मिल जाए।
अरे बाप रे, आप कैसे ये इतने ऊपर चले गए हवे में? अरे यार दोस्तों देखो ना, ये तो बाबा जी हवे में लटक रहे हैं।
अरे हाँ बच्चे, ये मेरी शक्ति का कमाल है। अब देखो बच्चे, तेरे अंदर भी वो शक्ति जाएगी।
अरे बाप रे, ये क्या होने लगा मेरे साथ? लगता है यार मुझे गुदगुदी सी हो रही है बाबा जी।
अरे हाँ बच्चे, यही तो तेरे में शक्ति जा रही है। अब देख बच्चे, तेरे में कैसी स्पेशल शक्ति चली गई। अब जा, मैं चाहता हूँ रिम ग्रीम त्रिम franklin को ऐसी शक्ति मिल जाए जिससे ये जो चाहे उसे मिल जाए।
अरे बाप रे, लगता है यार मुझे भी कुछ हो रहा है, लगता है यार मैं भी हवा में उड़ने वाला हूँ अब।
अरे ना ना बच्चे, तुम हवा में नहीं उड़ोगे, लेकिन बच्चे अब तुम जो चाहोगे वो तुम्हें मिल जाएगी। चलो बच्चे अब मैं चलता हूँ।
अरे बाप रे, वो बाबा जी कहाँ चले गए यार shinchan? लेकिन यार वो मुझे बोल रहे थे कि मैं जो चाहूंगा वो मुझे मिलेगी, लेकिन यार ऐसा कुछ तो हुआ नहीं, और ये पता नहीं मेरे शरीर से क्या हो रहा है।
अरे बाप रे यार franklin भैया मुझे भी डर लग रहा है यार, आखिर ये क्या हो रहा है आपके शरीर के अंदर? अरे यार कोई जादू टोना तो नहीं कर दिया?
अरे नहीं यार, ऐसी कोई बात नहीं है भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। आजा यार आजा shinchan, पता नहीं यार क्या हो रहा है। अरे यार भाई मैं चाहता हूँ कि यार यहाँ पर ना गोल्ड आ जाए। अरे बाप रे यार shinchan देख भाई, जैसे ही मैं चाहा कि यहाँ पर गोल्ड आ जाए, भाई यहाँ पर तो गोल्ड आ गई।
अरे हाँ franklin भैया बिल्कुल सही यार, ये तो कितनी अच्छी बात है। अरे बाप रे franklin भैया देखो तो ये कितना ज्यादा गोल्ड है यार।
अरे हाँ यार बहुत ज्यादा मजेदार है दोस्तों, देख रही हो यार यहाँ पर हम लोगों के पास कितनी सारी गोल्ड आ गई। अरे बाप रे यार, अरे बहुत ज्यादा मजा आएगा। चल यार भाई घर चलती हैं, और हम लोग यार बहुत सारी घर पे ना बहुत सारी गोल्ड और DIAMOND और कार मांगेंगे, फिर तो यार मजा आ जाएगा।
अरे हाँ यार franklin भैया यार बहुत ज्यादा मजा आएगा।
चल भाई यार चलते हैं shinchan, बहुत मजा आएगा। अरे यार चलो, मैं सोचता हूँ कि मैं चोप और shinchan यहाँ से डायरेक्ट घर पे चले जाए। अरे बाप रे यार, ये तो हम लोग गिर गए यार। अरे बाप रे यार, ये कैसे टेलीपोर्ट हुए यार shinchan.
अरे हाँ यार franklin भैया यार ये तो हम लोग यार आसमान से एक बार में जंप कर गए।
अरे चल चल भाई नीचे आ जा चोपर shinchan.
अरे यार franklin भैया रुको यार, ये कैसे चमत्कार हो यार, हम लोग तो वहाँ स्क्रैप फैक्ट्री में थे, फिर यार घर पे कैसे आ गए?
अरे यार shinchan भाई चोप को कुछ बताओ यार, चोप को कुछ पता ही नहीं है।
अरे यार चो भाई franklin भैया को एक शक्ति मिली है जिससे यार हम लोग जो चाहेंगे वो सारी चीजें मिलेगी।
अरे बाप रे ये ऐसी बात है क्या?
अरे हाँ हाँ ऐसी बात है। चल यार भाई shinchan हम लोग ना यहाँ पर ढेरों सारी चीजें मांगती हैं और फिर यार हम लोग ना उस राजू के पापा को चिढ़ाने चलेंगे, क्योंकि यार वो तुझे बहुत ज्यादा मार रहे थे ना।
अरे हाँ franklin भैया बिल्कुल सही बोल रहे हो।
अरे बाप रे ठीक है ठीक है चलो यार। अरे यार मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि बहुत सारा कार्स आ जाए यहाँ पर और बहुत सारा गोल्ड और बहुत सारा DIAMOND आ जाए। अरे वाह यार दोस्तों यहाँ पर देखो गाइस अपने पास यार यहाँ पर कितनी सारी कार्स हो गई। और गाइस देखो यहाँ पर हमने यार हेलीकॉप्टर्स भी मांग ली, कितने सारे पैसे और कितने सारे DIAMOND और गोल्ड हो गए।
अरे बाप रे franklin भैया यार ये तो बहुत अच्छी बात है।
अरे हाँ यार ये तो बहुत अच्छी बात है। गाइस यार देख रही हो यहाँ पर हमें वो सारी चीजें मिल गई जिससे यार हम लोग बहुत ज्यादा पैसे वाले बन गए।
अरे हाँ franklin भैया चलो चलो हम लोग उस राजू के पापा को जरा सबक सिखा कर आती हैं। कैसे यार वो हम लोगों को कितना ज्यादा फटीचर और गरीब बोल रहे थे ना यार।
अरे हाँ यार चलो यार जल्दी से उसको यार मजा चखा कर आते हैं। चल भाई यार shinchan आजा भाई, उसके पास रेंज रोवर थी ना, ये देख भाई अपने पास तो DIAMOND की रेंज रोवर है। आजा यार shinchan साथ में चलते हैं और उसके पापा को बताते हैं।
अरे हाँ यार franklin भैया यार ये तो रेंज रोवर कितनी औसम है यार, और ये भी DIAMOND की।
अरे हाँ चल चल भाई उसको बताते हैं कैसे यार वो हम लोगों को फटीचर और गरीब बोल रहा था और यार वो हम लोगों को पता नहीं क्या क्या बोल रहा था। चलो यार चलते हैं। और ये देखो हम लोग आ गए, ये पहले तो इसको टोकूंगा, ये ले अब इसको पता चलेगा।
अरे बाप रे कौन आ गया ये गाड़ी से, कैसे गाड़ी चलाता है, इसको दिखता नहीं है क्या?
अरे अरे मैं हूँ मैं हूँ, मेरा नाम है franklin और ये तेरी आरसी कार को तो मैं वाट लगाकर बीक दूंगा। तूने यार हमारे shinchan को कैसे मारा, वो भी यार उसके बर्थडे के दिन में। ये देख तुझे तो हम लोग मजा चखाएंगे। और ये मेरे पास DIAMOND की कार है, अब तुम सबको बताऊंगा। दोस्तों ये देखो मैंने सारे के सारे लोगों को धक्का दे दिया, कितनी ज्यादा अच्छी बात की ना।
अरे बाप रे कौन है यार, छोड़ दे, ऐसे तो मत कर यार, चोट लगती है, गाड़ी चला रहे हो हम पे।
अरे हाँ चढ़ाऊंगा चढ़ाऊंगा, अब तुझे पता चलेगा franklin भैया, चढ़ाओ चढ़ाओ इसको पता चल जाए। ये देखो राजू के पापा अपने पास ना यार यहाँ पर DIAMOND की कार है।
अरे बाप रे DIAMOND की कार आ गई आपके पास, DIAMOND की कार।
अरे हाँ हाँ DIAMOND की कार है। चल भाई यार shinchan चलते हैं, इन लोगों को तो हमने मजा चखा दी।
अरे हाँ यार franklin भैया चलो चलो यार इन लोगों को तो हमने मजा चखा दी।
अरे बाप रे यार कैसे करता है shinchan तू तो यार, तेरे पास पता नहीं DIAMOND की कार आ गई तो तू हमारे साले आलसी कार को जला दिया।
अरे हाँ जलाऊंगा जलाऊंगा। वाह दोस्तों यार मजा आ गया। देख रहे दोस्तों वो लोग मुझे कैसे पहले मार रहे थे, अब देखो कैसी बातें कर रहे थे अच्छे से एकदम। दोस्तों यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो यार दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आप लोग हमें बर्थडे विश जरूर करना और अपना बर्थडे भी मुझे बता देना। लव you दोस्तों, मजा आ गया आज तो यार।